आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में लोग हंसना ही भूल गए हैं। पिछली बार वो कब हंसे थे शायद उन्हें याद भी ना हो। इसी कारण बहुत सारे लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं और सदैव हंसते रहे तो शायद डिप्रेशन में कभी जाए ही ना। मैं एक छोटी सी कोशिश कर रहा हूँ आप लोगों को हंसाने के लिए। अगर joke अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं हंसने हंसाने का सिलसिला। कंडक्टर, टिकट ले ले जल्दी। लड़का, एक मेरी मम्मी की और आधी टिकट मेरी बना दे। कंडक्टर, तेरी तो मूछें भी आ गई है, पूरा टिकट लगेगा। लड़का, तो मेरी मम्मी की तो मूछें नहीं है, उसकी आधी बना दे। पति बैठे बैठे सोच रहा था, आज पत्नी की तरफ गौर से देखा तो समझ आया, अपने जीवन की सिर्फ यही इन्वेस्टमेंट है जो देखते देखते डबल हो गई। बॉस, वाह महंगी कमीज कहाँ से ली? एम्प्लॉय, खरीदी नहीं, भाई ने गिफ्ट दी है। बॉस, thank God, मुझे लगा मैं सैलरी ज़्यादा दे रहा हूँ। बंता वाइफ को इंग्लिश सिखा रहा था। दोपहर में वाइफ बोली, डिनर ले लो जी। बंता, जाहिल औरत, ये डिनर नहीं लंच है। वाइफ, जाहिल तू तेरा सारा खानदान, करम फूटे, ये रात का बचा हुआ खाना है, दिमाग मत दौड़ा, रोटी चर ले। एक भिखारी भीख मांगने बैंक में कड़ी लाइन में गया। वह लास्ट में खड़े इंसान से भीख मांगी। वो बोला, आगे जा। उसे आगे वाला बोला, आगे जा। ऐसा करते करते वह बैंक के काउंटर तक पहुंच गया और अपने पैसे बदलकर दो मिनट में बाहर आ गया। एक छोटे से गांव में एक बच्चा लाल रहता था। उसके स्कूल के बच्चे उसको हमेशा उल्लू बोलकर चिढ़ाते थे और उसकी टीचर उसकी बेवकूफ़ियों से हमेशा बहुत परेशान रहती थी। एक दिन उसके पिता उसके रिजल्ट जानने उसके स्कूल गए और टीचर से लाल के बारे में पूछा। टीचर ने कहा कि अपने जीवन के 25 साल के कार्यालय में उसने पहली बार ऐसा बेवकूफ़ लड़का देखा है, ये जीवन में कुछ न कर पाएगा। यह सुनकर लाल के पिता बहुत आहत हो गए और उसने शर्म के मारे वो गांव छोड़कर एक शहर में चले गए। बीस साल बाद जब उस टीचर को दिल की बीमारी हुई तो सबने उसे शहर के एक डॉक्टर का नाम सुझाया जो ओपन हार्ट सर्जरी करने में माहिर था। टीचर ने जाकर सर्जरी करवाई और ऑपरेशन कामयाब रहा। जब वो बेहोशी में वापस आई और आंख खोली तो टीचर ने एक सुंदर और सुडौल नौजवान डॉक्टर को अपने बेड के बगल में खड़ा होकर मुस्कुराते हुए देखा। वो टीचर डॉक्टर को शुक्रिया बोलने ही वाली थी, अचानक उसका चेहरा नीला पड़ गया और जब तक डॉक्टर कुछ समझे वो टीचर मर गई। डॉक्टर अचंभे से देख रहे थे और समझने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर हुआ क्या। तभी वो पीछे मुड़े और देखा कि लाल, जो कि उसी अस्पताल में एक सफाई कर्मचारी था, उसने वेंटिलेटर का प्लग हटा के अपना मोबाइल का चार्जर लगा दिया था। अब अगर आप लोग सोच रहे थे कि लाल डॉक्टर बन गया था तो इसका मतलब ये है कि आप हिंदी, तमिल, तेलुगु फ़िल्में बहुत ज़्यादा देखते हैं या फिर बहुत ज़्यादा प्रेरणादायक कहानियाँ पढ़ते हैं। लाल उल्लू था और उल्लू ही रहेगा। पत्नी, मैं घर छोड़कर जा रही हूँ। पति, मैं भी निर्मल बाबा के पास जा रहा हूँ। पत्नी, मुझे मांगने के लिए? पति, नहीं, बताने के लिए कि कृपा आनी शुरू हो गई है। ससुर, आइए दामाद जी, आज सुबह सुबह अचानक कैसे दर्शन दे दिए? दामाद, आपकी बेटी से झगड़ा हो गया था, वो बोली जहन्नुम में जा।
<laughs> No, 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 no.
संता ने बहुत कठोर तपस्या की, प्रसन्न होकर भगवान, मांगो वत्स, क्या वर चाहिए? संता, सिस्टम से चलिए प्रभु, पहले तपस्या भंग करने के लिए अप्सराएं आती थी, उनका क्या हुआ? आज के ज़माने में सत्संग उसी संत का बढ़िया रहता है जिसके पंडाल में गरम पोहा, समोसा, जलेबी और अदरक वाली चाय मिले, वरना ज्ञान तो अब ऑनलाइन उपलब्ध है। पार्क के सूचना पट पर एक सुविचार लिखा था, पेड़ पर अपनी माशूका का नाम लिखने से बेहतर है उसके नाम पर एक पेड़ लगाइए। बात दिल को लग गई। गर्लफ्रेंड्स की गिनती की और आखिर में चार एकड़ ज़मीन लेकर गन्ना बो डाला। पति, तुमने तो सुबह कहा था कि रात के खाने में दो ऑप्शन होंगे, लेकिन यहाँ तो एक ही सब्जी दिख रही है। पत्नी शांत स्वर में, ऑप्शन दो ही है, एक खाना है तो खाओ, दूसरा नहीं तो रहने दो। कल रात को मैं सो रहा था, सोते सोते सपना आया, कल से सुबह पाँच बजे उठना चाहिए, लेकिन फिर विचार किया कि नींद में इतना बड़ा निर्णय लेना ठीक नहीं है। एक छात्र रोज रोज अपने गणित के अध्यापक के घर पर फोन करता। अध्यापक की पत्नी कहती, कितनी बार बताया कि वो मर चुके हैं, फिर बार बार फोन क्यों करते हो? छात्र, सुनकर अच्छा लगता है।